राहुल गान्थी को आफिस को एम और पी एम का बीच में जो फरक है वो नहीं पता तो एक दिन वो कैसे सोचते है कि पी एमों को चलाएंगे राहुल गान्थी को सला दिया था कि आपको काबिनेट में आना चाहिए और प्रशासन कैसे चलाना पड़ते हैं उसका हैंड़ एक सवाल से दूसरा सवाल बहुत जल्दी एक सबजेक्ट से दूसरा सबजेक्ट बहुत जल्दी मतलब जाते हैं तो वो उनको लगा कि पता नही मेरा फादर पचाहस साल से भी उपर पॉलिटिक्स में रहे और तो नाचरली उनके विशे में अगर मैं लिखूंगी और उनको डायरी कोट करके उनका साथ मेरा जो कनवर्सेशन सुए हैं उनको कोट करके अगर मैं लिखूंगी तो उसमें तो कॉई बड़ी बात नहीं है कुछ बशय बशय ऐसे हैं तो जिसमें कांट्रोवर्सी होना है फोलिटिक्स एक फील्डी ऐसे है कि जसमें जो कॉट कॉंट रभी प्रडुघ करते हैं एक बहुत अच्छा किस्सा है एम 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 फारे ना उन्होंने गलती से शाम की जगा उनको सुभे बता दी, तो मुझे ADC से पता चला, तो फिर मैंने जब अपना बाबा से जिगर करी इस बात को, तो उन्होंने बोला कि, थोड़ा सर्कास्टिकली उन्होंने बोला कि अगर राहूल गांधी को ऑफिस को एम और पी एम का बीच म में जो फरक है, वो नहीं पता, तो एक दिन वो कैसे सोचते है कि पी एमो को चलाएंगे, आपने एक और दावत किया इस किताब में, कि मान्य पूर राश्परी जी ने कहा था कि राहूल गांधी बहुत कर्चेस हैं, फुल अफ कुश्चन्स हैं, लेकिन पॉलिटिकली मिच अफ बारे में आप लोग मीडिया के लोग है, आप पुछेंगे बहुत जादा, लेकिन उनकी डायरी में बहुत जादा राहूल गांधी जी का बारे में है नहीं, बहुत जादा कुछ, इंट्रक्शन्स कुछ, यूपीय का टायम पर हुए है, और कुछ, जब प्रेसिडें तो राहूल गांधी उनसे मिलने के लिए आते थे, तो उनका जो observations राहूल गांधी का बारे में रहा, उसके बारे में मैंने बताया कि उन्होंने लेखा कि राहूल गांधी जी बहुत ही courteous है और बहुत सारे सवाल करते हैं, जो कि उनको अच्छा लगा कि ये जानना चाहते ह कि बहुत सारे सवाल कर रहे हैं, लेकिन उनको ये भी लगा कि राहूल गांधी एक सवाल से दूसरा सवाल बहुत जल्दी, एक सब्जेक्ट से दूसरा सब्जेक्ट बहुत जल्दी मतलब जाते हैं, तो वो उनको लगा कि पता नहीं कितना इनको समझ आ रहे हैं या कितना वो अब्जॉब कर रहे हैं, इसमें बारे में भी मेरा फादर का उन्होंने लिखा, अब्जरविशन लिखा इस विशह पे. एक बार सम्झाने सम्झाने में यही प्रणवदाने कहा था कि आपको केबनेंट में आना चाहिए, थोड़ा एक्सपिरेंस देना चाहिए. बिलकोल, बिलकोल, बिलकोल. उनुन हमने रहाल गशा रहाला गांति को सला दिया था कि आपको केंब्नेट में आना चाहिए और प्रषासन कैसे चलाना पडता है, उसका हेन्डौन ही अपेरिन्स होना बहुत जरूरी है. तो इस बात को उनको कोई डिजिलूशन में नहीं था कि एक दिन बनेंगे, बट हाँ अफकोस वो बनना चाहते थे, ये बात खुलकर मैंने उनसे पूछा था कि आप प्रधान मंतरी बनना चाहते हैं, तो उनका बोला बिल्कुल कोई भी सीरियस प्रधान मंतरी बनना ये नहीं कि मैं बनुँगा. तो फुर्भ कुल मैं ने पूछा, तो उनका कहना ये था कि अनको शायद Sonia Gandhiji को लगा होगा कि एक दिन हो सकते हैं कि फिर्शोड सॉन्या Gandhiji को अथोरिय चालेंज करें, तो मैंने ये बात पूछा कि आप कि अप्या चालेंज करते, तो उनन पर सोनिया गांधी जो को ऐसे लगा, उन्हेंने बहुत बोला, देखिए, पॉलिटिक्स का थ्रोट वर्ल्ड पॉलिटिक्स, यहां सब कोई चाहते हैं कि सबसे पहले अपना इंट्रेस्ट और अपना परिवार के इंट्रेस्ट सेवगाड करें, तो सोनिया जी अपना इंट्रेस्ट और अपना परिवार के इंट्रेस्ट सेवगार कर रहे थे, और उनको जिनको सही लगा, कि वो सोनिया जी की अथोरिटी चालेंज नहीं करेंगे, उनको बनाया, तो इसमें कोई आर्गूमेंट की कोई बात ही नहीं है.